Hello traders, welcome back to my channel. और आज इस वीडियो पे हम लोग बात करने वाले हैं धन से रिलेटेड, क्योंकि धन से रिलेटेड एक इम्पॉर्टेंट छोटा सा अपडेट आया है जो कि काफ़ी अच्छा है, तो वो चीज़ आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और शुरू करते हैं कि कहाँ पे हमें जो है बात करना है, कौन सा अपडेट आया है जो कि हम लोग बात करेंगे। तो सबसे पहले एक इशू था धन का कि अगर आप यहाँ पे कोई भी स्क्रिप्ट ऐड करते हो, जैसे कि अभी आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे कोई भी रैंडमली जो है स्टॉक्स ऐड करके रखा है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये अजीब सा एक जो ऑर्डर वाइज होता है ना, वो अलग से फॉर्म हुआ के रखा है। जैसे कि यहाँ पे एस से शुरू हुआ है, फिर एन, फिर जेड, फिर बीच में ए घुस गया है, ठीक है। तो ये जो होता है वो स्क्रिप्ट का कोड होता है एक, उसके हिसाब से ये पहले जो है ऑर्गेनाइज होता था। बट इन्होंने, मैंने वहाँ पे फॉरम पे अपडेट भी दिया था कि यहाँ पे प्लीज़ आप ये सब अपडेट कीजिए, क्योंकि यहाँ पे थोड़ा सा मुश्किल होता है कि अगर आप यहाँ पे वॉच लिस्ट कोई भी ऐड करते हो, कोई भी स्टॉक यहाँ पे अगर ऐड करते हो, तो वो जो है रैंडम वाइज जो है स्क्रिप्ट का जो कोड है उसके हिसाब से वो अरेंज हो जाता है। तो उन्होंने जो है काफ़ी लोगों ने सपोर्ट किया, वहाँ पे भी बोला धन को कि ये सारी चीज़ें अपडेट लाए जाए, तो उन्होंने फाइनली अपडेट ले आए हैं। आप देख सकते हो ये अभी आप जैसे कि ये फॉर्म सही फॉर्म में अभी फ़िलहाल है नहीं, तो मैं यहाँ पे वन क्लिक करने वाला हूँ नेम पे। आप देख सकते हो जैसे कि यहाँ पे मैंने क्लिक किया, ये ए से शुरुआत हुआ, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो अब बी से यहाँ पे सी डी ई एफ, ठीक है। मैं अलग अलग लेटर का जो है यहाँ पे सिर्फ फर्स्ट लेटर से रिलेटेड जो है स्टॉक ऐड किया हूँ ताकि आपको मैं दिखा सकूँ यहाँ पे क्लियरली। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ऑर्डर वाइज यहाँ पे ऑलरेडी सेट हो चुका है, जैसे कि यहाँ पे A B C D E F G H और लास्ट में यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे जेड यानी कि जील का जो स्टॉक है यहाँ पे ऑलरेडी एडेड है। तो ये भी काफ़ी सारी अच्छी इन्फॉर्मेशन है। दूसरी इन्फॉर्मेशन क्या है, मैं आपको, मुझे एक मैसेज आया था टेलीग्राम पे, तो वो भी मैं आपके साथ साथ डिस्कस कर देता हूँ। तो सबसे पहला बात क्या है कि आपको ये और यहाँ पे जो थ्री डॉट्स है आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। यहाँ पे मोर पे आप जाओगे, ठीक है, यहाँ पे आप मोर पे जाओगे, कोई भी स्टॉक्स पे आप यहाँ पे मोर पे जाओगे, थ्री डॉट्स जो है यहाँ पे आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपको कई सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। सबसे पहले बात करते हैं फुल स्क्रीन चार्ट। अगर आप इस पर क्लिक करोगे तो इस जो स्टॉक है इसका फुल स्क्रीन चार्ट ओपन हो जाएगा नेक्स्ट टैब में, ठीक है। उसके बाद ये जो वॉच लिस्ट है आप देख सकते हो, इसको कौन सा वॉच लिस्ट में आप डालना चाहते हो या बुक मार्क करना चाहते हो, तो ये भी आपको यहाँ पे अपडेट दे देगा। उसके बाद तीसरा जो है यहाँ पे फॉर एवर ऑर्डर लगा सकते हो, जिनका मतलब फॉर एवर ऑर्डर का मतलब होता है कि अगर आपके पास टाइम नहीं है ट्रेड करने के लिए, लेकिन आपको पता है कि ये लेवल से प्राइस जो है ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा, तो आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, यहाँ पे एक जी टी टी जो होता है फॉर एवर ऑर्डर उसको कहते हैं, ठीक है। आपको बाकी प्लेटफॉर्म में भी सेम देखने को मिलेगा, बट वहाँ पे एक वैलिडिटी रहता है कि एक महीने दो महीने तक ही आप जो है यहाँ पे ऑर्डर को लगा के रख सकते हो। बट यहाँ पे ऐसा कुछ चीज़ें नहीं है। यहाँ पे आप फॉर एवर ऑर्डर मतलब कि यहाँ पे आप लाइफ टाइम ऑर्डर लगा सकते हो जब तक कि आप खुद इसको कैंसिल ना कर दो। तो ये एक अच्छा चीज़ है फॉर एवर ऑर्डर। उसके बाद बात करते हैं सेट प्राइस अलर्ट। यहाँ पे पहले क्या हुआ करता था कि आपको पहले से यहाँ पे एक स्टॉक को क्लिक करना पड़ता था, फिर आप यहाँ पे सेट अलर्ट का ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। सेट अलर्ट का मतलब होता है कि आपको मान लीजिए कोई भी लेवल पे अगर आप बाय कर रहे हो तो वहाँ पे आपका जो अलर्ट आना चाहिए। तो आप यहाँ पे मान लीजिए अभी प्राइस समथिंग अभी है वन सेवन सिक्स वन के आसपास, या फिर यहाँ पे आप देख सकते हो वन सेवन फाइव सिक्स के आसपास। तो आपको लगता है कि प्राइस और नीचे आएगा, मतलब सत्रह सौ पचास में आएगा, तो आप यहाँ पे सेट अलर्ट पे क्लिक करके डायरेक्टली यहाँ पे आप प्राइस सेट कर सकते हो जो भी आपका प्राइस रेंज है, ठीक है। तो यहाँ पे पहले इस तरह का हुआ करता था कि आपको यहाँ पे स्टॉक पे क्लिक करना होगा, फिर उसके बाद सेट अलर्ट। बट अभी इन्होंने क्या कर दिया है कि जो स्टॉक है, कोई भी स्टॉक ले लीजिए, यहाँ पे आप मोर पे क्लिक करेंगे, डायरेक्टली यहाँ पे सेट प्राइस अलर्ट पे क्लिक कर देंगे, तो यहाँ पे आपका ऑप्शन डायरेक्टली इस तरह का आ जाएगा। उसके बाद बात करते हैं कि और क्या अपडेट इन्होंने ला के रखा है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि अगर आप एस I P करते हो, ठीक है, कोई भी अलग अलग स्टॉक आपके एनालिसिस के बेसिस पे, कोई मान लीजिए एक यहाँ पे ही बात कर लेते हैं गेल, ठीक है, तो गेल पे आपको लगता है कि प्राइस यहाँ से ऊपर जाएगा, तो आपने यहाँ पे बहुत रिसर्च किया है, फंडामेंटल टेक्निकल दोनों कंपनी का आपने जो स्टेटमेंट देखा है, बाकी प्रॉफिट्स, क्वार्टरली रिजल्ट्स, ये सारी चीज़ें जो होती है आपने यहाँ पे देख के आपने सोचा कि चलो इस कंपनी में जो है हम लोग एस I P करेंगे, तो डायरेक्टली आप यहाँ से भी एस I P कर सकते हो, ठीक है। इस बेसिस पे आप कितना क्वांटिटी और कितना वैल्यू कितने मंथ के लिए, ठीक है, ये सारी चीज़ें आप कर सकते हो डायरेक्टली वॉच लिस्ट से। आपको जो है इंडिविजुअली यहाँ पे आपको कोई भी स्टॉक क्लिक करके फिर यहाँ पे स्टार्ट एस I P करोगे, ये सब अभी जो है ये झंझट नहीं रहा। उसके बाद हम लोग बात करते हैं डिलीट। यहाँ से भी आप डिलीट कर सकते हो या फिर यहाँ से भी डायरेक्टली जो है कीबोर्ड जो है यहाँ पे प्रेस कर सकते हो और वहाँ पे ये जो है आपका डिलीट हो जाएगा। तो ये था पहला अपडेट। जो यहाँ पे नेम पे आप अगेन क्लिक करोगे तो ये जेड से मतलब रिवर्स हो जाएगा और ए जो है हमारा लास्ट लेटर हो जाएगा, ठीक है। और ये प्राइस जो था कोई इशू नहीं था। अगर आप प्राइस पे सिलेक्ट करते हो तो यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत ही जो असेंडिंग ऑर्डर है, असेंडिंग टू डिसेंडिंग ऑर्डर, ठीक है, तो ये शुरुआत छोटे अमाउंट से करेगा, उसके बाद बड़ा अमाउंट आपका यहाँ पे शो होते हुए दिखेगा। परसेंटेज चेंज का मतलब है कि अगर यहाँ पे जो भी हाईएस्ट परसेंटेज चेंज हुआ है, यानी कि ये अभी टॉप लूज़र दिखा रहा है इस वॉच लिस्ट से रिलेटेड, ठीक है। टॉप लूज़र तो अलग ही है एन एस ई का, बट अभी जो आपने वॉच लिस्ट पे जो स्टॉक्स ऐड किया है उसके हिसाब से यहाँ पे जो आपने ऐड किया है उसके हिसाब से यहाँ पे आपका जो परसेंटेज वाइज है चेंजेस जो है सन टीवी देखिए आप यहाँ पे देख सकते हो कि काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे गिरावट हमें देखने को मिल रहा है। जिल में भी सेम चीज़ है, H D F C bank में भी सेम चीज़ है, ठीक है। तो मैंने आप आपको याद याद है होगा कि मैंने बहुत पहले यानी कि दो दिन या तीन दिन पहले मैं आपको बता के रखा था, या उससे पहले भी हो सकता है कि मार्केट अभी थोड़ा सा करेक्शन लेगा, अभी थोड़ा सा मार्केट नीचे आएगा, ठीक है। तो आप तभी आप काफ़ी लोगों को लगता होगा कि यहाँ से जो है ब्रेकआउट हमें देखने को मिलेगा। तो चलिए मैं यहाँ पे अगर आ ही गए हैं तो चार्ट पे भी देख लेते हैं और बात कर लेते हैं, ठीक है। तो काफ़ी लोगों को यहाँ पे यही लग रहा होगा कि प्राइस जो है, यहाँ पे मैं एक हॉरिजॉन्टल लाइन भी ड्रॉ कर दे रहा हूँ जो कि हमारा एक रेजिस्टेंस की तरह काम करेगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि जैसे कि प्राइस यहाँ लेवल पे आया फिर यहाँ से डाउन, ठीक है। तो यहाँ पे तो ये लेवल पे तो ऊपर नहीं जा पाया, बट अभी यहाँ पे देख सकते हो इस लेवल से वापस जो है यहाँ पे आ गया है। ये जो है डेली चार्ट मैंने ओपन करके रखा है, तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा जूम करके भी दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पे मैंने बोला था कि यहाँ से तुरंत से एकदम इसको ऊपर नहीं लेके जा सकता, क्योंकि यहाँ पे देखिए प्राइस एक बार यहाँ पे टेस्ट किया है, ये दूसरा बार टेस्ट करने वाला था, बट यहाँ से ही ऑलरेडी ये डाउन गया। उसके बाद जब तीसरा टाइम यहाँ पे गया तो यहाँ पे तीसरा टाइम इसको थोड़ा सा टाइम लगेगा मार्केट को ऊपर जाने के लिए, क्योंकि मार्केट कभी भी इस तरह से डायरेक्ट आप देख रहे हो जैसे कि ऊपर गया है फिर यहाँ पे जो है हम लोग को थोड़ा सा यहाँ पे करेक्शन देखने को ही मिलेगा, क्योंकि ये पहली बार टेस्ट रहा है, दूसरी बार टेस्ट करेगा। अभी मे भी हो सकता है इस लेवल पे, यहाँ पे देखिए इस लेवल के अंदर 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 ही अंदर यहाँ पे कंसोलिडेशन हमें देखने को मिल सकता है साइडवेज, या फिर थोड़ा सा यहाँ पे, क्योंकि ये एक सपोर्ट जोन है, आप देख सकते हो जो thirty seven thousand nine thirty two के आसपास एक सपोर्ट जोन है, और यहीं से ही आज हमें यहाँ पे जो मूवमेंट थोड़ा सा ऊपर की तरफ हमें देखने को मिला। तो ये एक रेंज है, पर्टिकुलर रेंज, थोड़ा दिन यहाँ पे रुक सकता है, उसके बाद जो कि हमें एक अच्छा मूवमेंट देखने को मिलेगा। जो हमारा नेक्स्ट रेजिस्टेंस लेवल है कह सकते हैं एक forty one thousand two hundred के आसपास, टू हंड्रेड थर्टी के आसपास। तो ये एक रेंज हो गया, ठीक है। तो इन चीज़ों को आपको ध्यान रखना है, लेकिन आप कोई भी जो है न्यूज़ वगैरह फॉलो मत कीजिएगा, आप अपना एनालिसिस कीजिएगा कि सही क्या है गलत क्या है, उस बेसिस पे आप ट्रेड करेंगे। क्योंकि आप न्यूज़ वगैरह या फिर ब्लॉग्स वगैरह या मैगजीन्स वगैरह या फिर टिप्स वगैरह उस पर अगर आप काम करोगे तो आप कभी भी ट्रेडिंग नहीं सीख पाओगे, क्योंकि यहाँ पे वो किस बेसिस पे एनालिसिस करते हैं, आपका एनालिसिस क्या है। अगर आप तो ये होता है बात कि आपको यहाँ पे जब खुद आप एनालिसिस आ जाएगा तो आप यहाँ से खुद से एक डिसीजन ले सकते हो। अगर आपका एनालिसिस गलत भी हो जाता है तो आपको पता रहता है कि ये गलती मैं दोबारा नहीं करूँगा स्टॉक मार्केट पे, जो कि आपको क्लियरली पता रहेगा। इसी से रिलेटेड जो है ये चीज़ मैंने आपको कहा। तो अब आते हैं वापस हम लोग का जो प्लेटफॉर्म है धन से, तो यहाँ पे आप देख सकते हो काफ़ी अच्छा जो है इनका प्लेटफॉर्म है। तो मैं सजेस्ट करूँगा कि आने वाले टाइम पे ये मैं आपको लिख के भी दे रहा हूँ, जो ये धन का ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है नंबर वन प्लेटफॉर्म होने वाला है। जितने भी स्टॉक्स, मतलब आप मान लीजिए अप स्टॉक्स हो गया, ज़ीरोधा हो गया, मैं किसी का बुराई नहीं कर रहा हूँ, मैं सबसे पहले बात बता रहा हूँ, बट मैं स्पेसिफिकेशन वाइज का मैं बात करूँ, अगर उन लोग अपडेट नहीं करेंगे तो देखिएगा एक दिन ऐसा आएगा जो ये धन है सबसे नंबर वन ब्रोकर होगा ट्रेडिंग इंडस्ट्री में। जो ज़ीरोधा है, अपस्टॉक्स है, एंजल ब्रोकिंग, अगर ये अपडेट नहीं करेंगे तो, क्योंकि ये इतने सारे अपडेट्स ला रहे हैं जो कि एक ट्रेडर को क्या ज़रूरत है। आप मान लीजिए यहाँ पे मैं सब कुछ यहाँ पे आपको अगेन थोड़ा सा दिखा दे रहा हूँ, वीडियो में भी थोड़ा सा लंबा हो सकता है, बट अगेन इस वीडियो को मैंने ऑलरेडी एक्सप्लेन करके रखा है, आप चाहें तो उसमें मैंने डिटेल एक्सप्लेन किया है, अब वो आप देख सकते हो। मैं इसका जो है लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और साथ ही साथ ये जो है कमेंट सेक्शन पर भी इसको पिन कर दूंगा, ठीक है। तो चलिए जो है मैं क्या बोलने का कोशिश कर रहा हूँ, यहाँ पे देखिए जो मैंने यहाँ पे एस्कॉर्ट्स का स्टॉक सिलेक्ट किया है, यहाँ पे आप मार्केट पे जो व्यू है आपका डेली के हिसाब से आप देख सकते हो, ठीक है। यहाँ पे आप इसको चार्ट पे क्लिक करोगे तो ये चार्ट पे यहाँ पे ही डायरेक्टली ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो आपको यहाँ पे जो मन करता है ना वो आप कर सकते हो, लेकिन बाकी सारी चीज़ें पे ऐसे नहीं है। तो यहाँ पे मैं एक चीज़ आपको कहना चाहता हूँ कि आई सी आई सी आई बैंक में है कि यहाँ पे आप मार्केट का यहाँ पे जो है देख सकते हो किस तरह का प्राइस अप जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे भी आप बाय सेल कर सकते हो। यहाँ पे मार्केट डेप्थ है, मार्केट आज ने आज यहाँ पे क्या हुआ है यहाँ पे क्लियरली आप देख सकते हो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे टेक्निकल्स अगर आप देखोगे तो यहाँ पे जो है पिविट लेवल्स का इनका कुछ अपना थ्योरी है कि इसके हिसाब से लेवल अभी रेजिस्टेंस ये है, सपोर्ट ये है, support one, support two, support three, pivot point के हिसाब से। और उसके बाद अगर फिबोनाची आप अगर ट्रेड करते हो फिबोनाची को लेके तो यहाँ पे भी आप देख सकते हो इनका जो अपना एनालिसिस है। मूविंग एवरेज अगर आप ट्रेड करते हो मूविंग एवरेज वगैरह से तो क्लासिकल हो गया, एक्सपोनेंशियल हो गया। टेक्निकल इंडिकेटर्स अगर आप फॉलो करते हो तो ये सारी चीज़ें आपको वैल्यू मिल जाएगी, लाइक न्यूट्रल क्या है, साइडवेज क्या है, ठीक है, सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मेंशन होके रहेगा। अगर हम बात करें मार्जिन का, लाइक यहाँ पे आप देख सकते हो कि डिलीवरी में, इंट्राडे में, कवर ऑर्डर में सब कितने कितने मार्जिन लग रहा है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे leverage five x, five x और डिलीवरी में आपको वन एक्स, जो कि पूरा पैसा आपको देना पड़ेगा। तो आप देख सकते हो अगर आप इसको एक क्वांटिटी बाय कर रहे हो तो यहाँ पे आपको बोल रहा है कि आपको one seventy two point seven eight rupees देना पड़ेगा इंट्राडे बेसिस पे, जो कि आप मुझे बता दो कौन ऐसा जो है कैलकुलेटेड दिखा देता है, ना अपस्टॉक्स ना ज़ीरोधा ना कोई। आप मुझे ये चल ये मुझे आप दिखा दो। उसके बाद ऑप्शन चेन, ऑप्शन चेन में आप देख सकते हो यहाँ पे थ्री मंथ्स का जो है यहाँ पे ऑप्शन चेन आपको डेटा दिखा रहा है, ठीक है। आप थोड़ा सा इसको ऊपर करोगे, ऊपर की तरफ स्क्रॉल करोगे, ये देखिए, मान लीजिए ऑप्शन में जब अगेन क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे मैं इस वाले पे क्लिक करता हूँ तो मुझे ये वाला डाटा जो है यहाँ पे शो हो जाएगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे जो है कॉल पुट अगर आपको आता है, यहाँ से ही आप डायरेक्टली ऑप्शन चेन को एनालिसिस कर सकते हो। जबकि अभी देखिए ऑप्शन चेन में क्या है, अभी मैं आपको थोड़ा सा ऑप्शन में भी थोड़ा सा डिटेल्स आपको मैं बता दे रहा हूँ। देखिए ऑप्शन में अभी बिल्कुल भी लिक्विडिटी नहीं है, स्पेशली जो है स्टॉक्स में, ठीक है। अभी थोड़ा पीछे चलते हैं, पीछे चलते हैं मतलब कि यहाँ पे आपको थोड़ा सा चार्ट भी दिखा दे रहा हूँ, ठीक है। पीछे चलने का मतलब है हम लोग मंथली का चार्ट देखते हैं।
मंथली का देखिए जब स्टॉक मार्केट स्टार्ट हुआ था तो यहाँ से देखिए कंटिन्यूसली अप ही अप जा रहा है और अभी भी अप ही है। तो आपको नहीं लगता आने वाले टाइम पे ये और अप जाएगा, क्योंकि स्टॉक मार्केट है, सब लोग को इंटरेस्ट है भाई पैसा बनाने का। तो यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हो कि जो ये स्टॉक मार्केट है धीरे धीरे ग्रोथ कर रहा है, ग्रो कर रहा है। इसका मतलब है कि धीरे धीरे लोग पैसा डाल रहे हैं स्टॉक मार्केट पे, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है लगी। लेकिन ये होता है कि अगर आप अभी सीखते हो, अभी आप ट्रेड करते हो, अभी सीख जाते हो सारी चीज़ें, तो जब लोग आ जाएंगे, मैं कहने का कोशिश क्या कर रहा हूँ वो समझने का कोशिश कीजिए, जब लोग धीरे धीरे आने लगेंगे तब यहाँ पे आप प्रो हो जाओगे, यानी कि प्रोफेशनल हो जाओगे। तो यही चीज़ है, मैं आपको वापस से यहाँ पे दिखाना चाहता हूँ कि पहले क्या होता था कि निफ्टी फिफ्टी, बैंक निफ्टी में पहले लिक्विड ही नहीं हुआ करता था, लोग ट्रेड ही नहीं करते थे नेक्स्ट मंथ का, या फिर जो नेक्स्ट एक्सपायरी होता है, नेक्स्ट मंथ एक्सपायरी, वहाँ पे लोग ट्रेड ही नहीं करते। बट अभी धीरे धीरे उसमें भी वॉल्यूम आने लगा है। तो आने वाले पाँच सालों के अंदर ही अंदर मैं बात कर रहा हूँ, पाँच सालों के अंदर ही अंदर हमें स्टॉक्स में भी जो है ऑप्शन का जो यहाँ पे लिक्विडिटी देखने को मिल जाएगा। बट यहाँ पे आप देख सकते हो कि अभी जीरो जीरो सब कुछ दिखा रहा है। तो यहाँ पे क्यों है? क्योंकि अभी इतना लिक्विडिटी नहीं है। तो ये सारी चीज़ें भी आप यहाँ पे एनालिसिस कर सकते हो। ऑप्शंस की अगर मैं बात करूँ, यहाँ पे सारी चीज़ें हैं, अगस्त का ऑप्शंस का भी क्या रेट चल रहा है, सारी चीज़ें हैं, ओपन इंटरेस्ट वाई वगैरह अगर आप फॉलो करते हो तो आप इसको यहाँ पे क्लियरली मॉनिटर कर सकते हो। सेकेंड सितंबर हो गया, अक्टूबर हो गया, अगर आप फ्यूचर्स को देख के आप ट्रेड करते हो तो यहाँ पे भी आपको सारी डिटेल्स मिल जाएगी, लाइक प्रीमियम, डिस्काउंट और एक्सपायरी में कितने दिन बाकी है वगैरह वगैरह सारी चीज़ें यहाँ पे। जैसे आप देख सकते हो पच्चीस अगस्त, जैसे कि आज डेट भी है तेईस अगस्त, यानी कि दो दिन को ही बाकी है यहाँ पे जो है कि इस कॉन्ट्रैक्ट को एक्सपायर होने में। अगर उसके बाद फंडामेंटली आप एनालिसिस करना चाहते हो तो यहाँ पे आप फंडामेंटल पे क्लिक कर सकते हो। तो यहाँ पे मार्केट कैप, कंपनी का वैल्यूएशन कितना है, पीई रेशियो कितना है, इंडस्ट्री का पीई रेशियो कितना है, डिविडेंड कितना है, book value, face value, price, book ratio, सारी चीज़ें आपको डिटेल से यहाँ पे दिख जाएगा। उसके बाद हिस्टोरिकल परफॉर्मेंस कैसा है, एक साल में कितना हाई गया था, पाँच सालों में कितना हाई गया था, लो कितना गया था, पाँच सालों में लो कितना गया था, सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। आप यहाँ पे देख सकते हो जो इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न है किस तरह है, प्रोमोटर्स के पास कितना है, गवर्नमेंट के पास कितना है, डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन जो D I I F I I अगर आपने सुना होगा कि कितने कौन बाय करता है, कितने कौन सेल करता है, ये जो चीज़ें हैं यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। कंपनी का ओनरशिप के पास आप देख सकते हो किसके पास ज़्यादा ज़्यादा ओनरशिप है। ये क्लियरली आप जो है एक ही प्लेटफॉर्म में सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाएगी, आपको कहीं दूसरे जगह देखने जाने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि यहाँ पे सारी चीज़ें आपको क्लियरली सारी चीज़ें आपको दिख रही है। अगर आप न्यूज़ वगैरह फॉलो करते हो तो न्यूज़ में भी आपको यहाँ पे दिख जाएगा। देखिए यहाँ पर देख सकते हो कि आई सी आई सी आई बैंक ने क्या किया है, इंटरेस्ट रेट हाई किया है तो इससे क्या इफेक्ट पड़ने वाला है स्टॉक पे, और उसके बाद आई सी आई सी आई जो है क्या क्या चीज़ें करती है, लाइक मार्केट कैप कितना हो गया, ट्रिलियंस हो गया, और उसके साथ क्या क्या हो गया, सारी चीज़ें आपको यहाँ पे न्यूज़ मीडिया सब कुछ मिल जाएगा। उसके बाद ये कौन सा सेक्टर से है, बैंक सेक्टर से है, सब सेक्टर यानी कि प्राइवेट बैंक है, लार्ज कैप इसको आप कह सकते हैं। तो सारी डिटेल्स आपको यहाँ पे क्लियरली मिल जाती है।
तो अगर आप धन पे अभी तक अकाउंट नहीं खोले तो अकाउंट खोल लो, क्योंकि मुझे नहीं पता कब तक ये फ्री रहने वाला है। अभी जो भी कस्टमर्स इनबोर्ड कर रहे हैं या कि इसमें अपना अकाउंट खोल रहे हैं वो फ्रीली अकाउंट ओपन कर रहे हैं। मुझे नहीं पता कि आने वाले टाइम के लिए जो कस्टमर्स है वो उनके लिए कुछ पेड कर दे या फिर कुछ और कर दे। तो कि अभी के लिए यहाँ पे कोई ए एम सी नहीं है, आपको कोई चार्जेस नहीं है, आपका अकाउंट ओपनिंग भी टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट है। और सबसे बड़ी बात क्या है कि आप अगर मान लीजिए यहाँ पे आप ट्रेडिंग व्यू पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको ट्रेडिंग व्यू से रिलेटेड सारी चीज़ें फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएंगी, चाहे वो मल्टीपल चार्ट्स हो या फिर टाइम फ्रेम हो या फिर कोई भी चीज़ हो, सारी चीज़ें आपको यहाँ पे क्लियरली मिल जाती है। तो वीडियो को अगर अच्छा लगा वीडियो को यार लाइक कर दो, बहुत मेहनत लगता है वीडियो को बनाने के लिए, ताकि मुझे इस तरह का मोटिवेशन मिलता रहे, आपके लिए एक वीडियो नया नया लाता रहूँ। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। गुड बाय दोस्तों, टेक केयर।